बंगलादेश में वहां के अल्प संक्यत हिंदूं उपर इस प्रकार शत्याचार हो रहा है और बंगलादेश की सर्कार उसके संयान नहीं ले रही है प्राइब इसके बारे में शर्व हिंदू समाज द्वारा चार दिसंबर को शीकर में और स्रीमादुपुर में एकर्चत रहोकर प्रधान मंत्री जी राष्कती जी और युहनों के नाम जयापन दिया जाएगा इस सिल्सिले में आज चर्चा परिचर्चा के लिए लुए अज़ां श्रवीजां के लुए जान बांटी आज दियागों जी और सिकर में देड़ वजह भूहां जे रामला मैधान या परिज़त तो प्रूकर लुक्रेट तक जाएंगे यापन दियाजारा लिए उस कारिक्रम पाविशा सेंगागी बात करे परदेश में जो ह भाजबा द्रमान्तरन कानून ला रही है उसको लेकर देखिए पिछले कुछ दिनों दिस प्रकार का वाताउन बना है लोग में, लालत में, दवाओ में और विशेश रूप से लव जिहाद के मात्यम से द्रमान्तरन के कारिकरम होए और उसके बाद उनके इस प्रकार के नर्सन सक्थें कीजिए ये बहुत दुखत वाताउन से और इस सब से निपडने के लिए द्रमान्तरन ब्रोदी तानूदास्तों में जाने के लिए मंत्रिमंडल में अनमोदन हुआ है अब जब खरवरी में विशान सबस्त रहेगा तब दुखत किया जाएगा जारा कानून द्रमान्तरन का वो पहले वसंद्रा सरकार के ठ्रक्सर में भी लाया गया था जिसका क्या और सुवार उसी तरह से इसका लाया गया था लेकिन उसक का यह स्वीकर्ति मिलनी थी वो स्वीकर्ति नहीं मिल पाया थी विधान सबस्ति पारित हो गया था इसलिए वो लागू नहीं हो पया अब 12,000,000 तरह राज जपाल मोदे के मार पत्र महमें मराश्पति मोदे का जबन वह अफराब हो जए तो वो कानून मन कर राजस्तान के अब भाजपा पर आजच की तो कहना नहीं मानने का रोप लगाया मोन बागवत साप शार्वने के रोप से तुरबाते करते हैं और कुछ संग्ठन के सब्सक्राइब सायवने एक वेक्तविज होता है वो संसेफों में और देогलता में जागर्टी पैदा करने के लिए होता है और संग्ठन के स중र्पर बेड़कर जो चर्चा परिचर्चा में कोई बात होती है, वो लागू करने को जब तक जन जागरती नहीं होगी, जनता के बीच आपकी बातों को समर्थन नहीं मिलेगा, तब तक उसका कोई अर्थ नहीं है, उन्होंने जो बाते कही हैं, वो जनता के बीच चर्चा परिचर्चा हो, उन तो निशित रूप ते वो बात कि पार्टी के सर्पे लागों नहींगे तिरो अगर आवसक्ता पड़ेगी कि सरकार के सर्पे उसने कोई कारवाय होने है तो इस बात में कहीं कोई संसे नहीं है कि एक अजार साल तक इस देश में जिस परकार का अन्याय और अच्याचार हुए धार्विच्स क्योंको नश्मश्ट के आए तलवार की नौक पर वोगों का ध्रमांतन हुए तो उसमें कोई अची स्योक्ति नहीं है कि भौत से जगे ऐसी हैं कि जहां हमारे ध्रंसलों को अगर अजमेर की दर्गा में भी इस परकार का को ही इसब्स एक भी शाहलन चाहां लेकी जब उसकी विग्यानिक विज्ञानिक तरीके से धान्च होने के बाद अगर इस परकार के सबूत मिलते हैं तो शंबधाय को भी इस बात को सिंकार करना चाही और बैत कर बातचीत के तो जो है कब तक निकाय चुनाओ करवाए जाएंगे अभी परिशियमन और पूनर गठन का कारिकरम जारी हुआ है जब पहले परिशियमन होगा उसके बाद बाद पूनर गठन होगा और उसके बाद चुनाओ को